मारुतिस जू की अपनी पसंदीदा कार अल्टिगा का लेटेस्ट वेरियंट भारत में लौच करने जा रही है मारुतिस जू की अल्टिगा इंडियन मार्केट में अपनी सेग्मेंट में सबसे ज़्यादा पॉपुलर MPV है इंडियन मारकेट में MPV सेग्मेंट में मारुती अल्टिया की सेल हमेशा टॉप पर रहती है इंडियन मारकेट के लिए हिंड़ी मोटर्स भी अपनी All New Starria को लाच करने के तयारियों में है वहीं इंडियन मार्केट में अपनी MPV के पॉबलर्टी को बनाए रखने के लिए मारुतिस जूकी अपनी अर्टिका के फेसलिफ्ट मोडल को लॉंच कर सकती है तो है गाईज मेरा नाम है साहिल और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिएगा और हमारे इस चैनल को भी सबस्क्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा फरस्ट अफॉल बात करते हैं इस गाड़ी के प्लेटफॉर्म और इसके डिजाइन की अपकमिंग अर्टिका फेसलिफ्ट को मारोति सुजूकी के हेड़ टेक प्लेटफॉर्म पर मैनुफेक्चर किया जाएगा इस प्लेटफॉर्म पर गाड़ी को लाइट वेट एंड स्पेस फुली बनाया जाता है अपकमिंग अर्टिका के डिजाइन को भी काफी ज़्यादा मस्किलर एंड स्पोटियर बनाया जाएगा ताकि वो अपनी कम्पिटेटर्स को कम्पिट कर सके नई अर्टिका में की लेस एंट्री, पुश बटन स्टार्ट और ऑटोमेटिक लाइमेट कंट्रोल जैसे फिचर्स मिल सकते हैं अर्टिका फेसलिफ्ट के एक्स्टिरियर डिजाइन में न्यू ट्रायो बीम, LED हेड लेंप, LED DRLS, न्यू डिजाइन फोग लेंप, कैसकेडिंग ग्रिल, न्यू स्पोटियर डिजाइन, डायमंड कट अलोई विल्स, सिल्क रूफ रेल एंड रियर साइड में चार्जिंग, एम्बीट लाइटिंग, इलेक्रोनिक संरूफ, इलेक्ट्रिकली एडिजेस्टबल ड्राइविंग सीट, एर प्यूरिफायर, स्टेरिंग माउंटेट ओडियो एंड क्रूज कंट्रोल, फुली डिजिटल इंस्टूमेंट कलसर एंड थर्ड रो के लिए ऐस पिड मैनुवल एंड ओटो दोनों ही ट्रांसमिशन अवेलेबल है, लेकिन अपकमिंग मोडल में इसके लावा 1.5 लिटर डिजल इंजिन भी ओफर किया जा सकता है, जो कि ओटो एंड मैनुवल दोनों ही ट्रांसमिशन में ओफर किया जाएगा, अब बात करते हैं अपकमि अब ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर दीजिये, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिये, और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स वर वाचिंग